गुड मॉर्निंग बच्चो आज हम फिर एक बार मैट से 4E जो की मल्टिप्लिकेशन चैप्टर का है उसको लेकर आपके सामने विद्ध्यवेर स्कूल के यूट्यूब चैनल के थ्रू हम जुड़े हुए हैं और उसके मैंने दो कोश्चन जैसा कि आपको गोट पर दिख रह हुआ हुआ तो पहला कुश्चन हम स्टडी कर रहा है ना बेट ऑफ पैकेड इस 485 ग्राम एक पैकेट का बेट जो है 485 ग्राम है इन दट फाइंड तोटल वाट इस दा टोटल वेट ऑफ 54 सच पैकेट तो ऐसे 54 और पैकेट का टोटल वेट क्या होगा सेरीसी बात है मल्टिपलेकेशन की जो चैप्टर है और ये मल्टिपलाई के लिए इंडिकेट कर रहा है तो आप इसे कैसे भी तीन मेथड अपने सीखें एक रोवाइस एक कॉलमबाइस और एक लैटिस मेथड इसके जो हमने से लास्ट वीडियो में सीखा था किसी भी मेथड से आप कर स आ पिस एक चार की तो क्यों आम अपने जो जनेरल तरीका है जो रोवाइस वाला उस तरीके से करें तो जो पहले वन पैकेट का जो वेड वो क्या है ओर्फोर हंंड्रेटेटी फाई कुटने पैकेट कितने हैं ऐस प्यस्त्यफ्टेकेशनμεत्यू टो चैणला है तो आप मल लिया, 4, 8 या, 32, and 33, 34, 3 carry, फिर 4, 4 या, 16, and 3, is 19, एक number फिनिश हुआ, मैंने एक cross लगा दिया, 5 है, 5, 5 या, 25, 2 carry, 5, 8 या, 40, and 2, 42, now, 4 carry, 5, 4 या, 20, and 4, 24, कितना आया, add करनेंगे, 0, 5, 4, 9, 9, 2, 11, 1 carry, 4, 1, 5, 1, 6, और ये, 2, तो लिख देंगे, क्या लिखेंगे आप, the total weight of 54 packets is 26, 1, 9, 0, gram, grams, आप चाहें, तो kg में convert कर सकते, kilogram में, तो आपको थाउजन के, divide करना होगा, ऐसे, एक gram में, यहां तक complete हुआ, यह second question, and now, fourth मैं study कर रहा हूँ, fourth question मैंने, बूर्ट पर लिखा है, the weight of a sugar bag, is 25 kg, यहाँ पर, यह लिखा हुआ है, यहाँ एक sugar bag, एक सक्कर के थैले का बज़ंग, जो है, उसमें, total quantity, जो है, वो 25 kg है, sugar की, and find a bit of, 673 such sugar bags, और माल लीजिए, उस go down में, 673 box रखे हुए है, sugar bags रखे हुए, तो उनमें, total budget, total weight, क्या होगा, तो, total bags कितने हैं, 673, और, एक bag का जो बज़ंग है, वो कितना है, 25 kg, ऐसे हमने इसको, row में लिख लिया, और हम इसका multiply कर रहे है, 53 जा, 15, 1 carry, 57 जा 35, 5 and 1, 36, 3 carry, 56 जा 30, and 3, 33, ठीक है यहां तक, 23 जा 6, एक क्रोस लगाने के बाद, 27 जा 14, 1 carry, 26 जा 12, and 1, 30, अब इनको हम add कर देते हैं, 5 का 5, 6 6, 12, 1 carry, 4 प्लस 3, 7 बन, 8, and 33, 6, and 1, तो आप लाएन लिखेंगे, क्या, total, weight, of, 673, sugar, bags, equal than, 168, 25 kg, किलो ग्राम्स, इस प्रकार से, इसके ये दोनों को कुश्चिन्स, पूरी तरीके से complete है, इसके बाद अब एक और कुश्चिन्स को attempt करेंगे अभी, थेकिए, मैंने एक और कुश्चिन्स आपको बूट पर उता रहा है, जिसका राम कुश्चिन्स नमबर जो है, जब वो 8 है और लिखा क्या है उसमें, मैं अब पूश्चिन्स टडी करके बता रहा है, आद डीलर वाइस, 285 बॉचेज, एक डीलर जो है, वो 285 बॉचेज, यानि घडियां खरीतता है, एड़ इच बॉच कॉस्ट से, और एक बॉच की कॉस्ट उसे, कितनी टॉटल बॉच कितनी है, 285 बॉच का कॉस्ट क्या है, 665 बॉच को ऐसे पूट कर लिया हमने, और मॉल्टिपलाई करते हैं, सबसे पहले हम देखते हैं, यूइन बिजिट पे कौन है, 5 और इस वाले करी 5, तो 5 उठाते हैं, 5 फाइब जा, 5 का 5 तैंस किया, 25 आया, और 2 केरी आया, 5 एड जा, 40, और 2, 42, फिर 4 केरी आया, 5 तो जा, 10, और 4, 14, एक नंबर फिनिस, एक क्रोस मेंने लगा दिया, अब हम 6 से करते हैं द्वारा, 65 जा, 33, 0 मेंने, 7 फिलेस पे लिख लिया, 68 जा, 48, and 3 उसमें एड करेंगे, तो 51, 5 केरी, और 6, 2 जा, 12, and 5, 70, ठीक है, अब मैंना देखा, यह 3rd नंबर भी 6 से का, तो मैं 6 का तो जस्ट मल्टिप्लाई करके भी आया हूँ, तो मैं यह द्वारा मल्टिप्लाई करने की ज़रूद, नहीं है, मैं इसको यूनिट इजिट से लिख देता हूँ, 0, 1, 7, 1, ठीक है, अब हम 3ो को एड कर देते हैं, 3ो रोस को एड कर रहा है, कॉलम्बाइस करते हैं, 5, 2, 0, 2, 4, 1, 5, 7, 8, 9, कोई कहरी अभी तक नहीं आई है, 7 बन 8, बन का 1, तो टोटल उसने कितने पैसे पैम्ट की है, ही, या लिख देए, टोटल अमाउंट, टोटल अमाउंट, पेड, वाई, हैं, ये लिखे हैं, 1, 8, 9, 5, 2, 5, रूपीज का साइन, आगे लिखते हैं, इस प्रकार, ये 4E एक्सराइज, जो इस चेप्टर की लास्ट एक्सराइज थी, कम्प्लीट होती है, आप से हम जल्दी मिलेंगे, अगले चेप्टर के साथ, अगले एक्सराइज के साथ,